तवा हमारे किचन की सबसे जरूरी चीज है अगर तवा नहीं होगा तो रोटी कैसे बनेगी आज हम आपको बटाते हैं कि वास्तों के अनुसार तवे का कितना माहत्व है और यह भी कि किसी खास जगह पर किसी खास तरीके से तवा रखने पर मिल सकते हैं आपको बेशुमार और खुल सकते हैं किसमत के बंदर वाजे वास्तों में तवा और कढ़ाई राहू का प्रतिनीदीत्व करते हैं चुकि रसोई में ज्यादातर महिलाएं ही समय बिताती हैं इसलिए उनसे उम्मीद कि जाती है कि वे रसोई को साफ रखें यदि कोई महिला गंदे तवे या ऐसा राहू के को प्रभाव के कारण हो रहा है अन्योपाई आप आज माते ही होंगे इसके साथ साथ आप रसोई पर भी ध्यान दीजिए कि कहीं तवे और कढ़ाई के गलत तरीके से रखने की वज़े से तो घर में नुकसान नहीं हो रहा है आए जानते हैं कुछ काम की बा दो नयुक्त तवे को धोकर जरूर रखें इसके बार जब आप खाना बनाने जाएं तो तवे को गरम करने के बाद लोज इस्तेमाल होने वाले नमक को तवे पर डालीं लेकिन इस बात कग्यान रखें कि नमक में कोई अन्यपदार अर्थय ना मिला हो हाई अब इसके बाद दो या तीन इंचे की एक रोटी बना ले अब इस रोटी को ऐसी जगह रगदे जहां से कोई जानवर उसे खा सके अगर आपके घर की सारी नकारात्मक उजा समाप तो हो जाती है और आपके घर में सुक समरद्धी भी बनी रहेगी दूसरी बात घर में जब तवे का उप्योग न हो तब उसे ऐसे रखे कि दो दिखे नहीं यानि उसे किसी अलमारी में रखे खुले में नहीं तवा या कड़ाई कभी भी उल्टी नहीं रखनी चाहिए तवे और कड़ाई को जहां खाना बनता है उसके दाएं तरफ रखे कभी भी खाना बनाने के उ क्योंकि इससे होने वाली जो चन्न की आवाज होती है वह आपके जीवन में मुश्किलों का शोर पैदा कर सकती है जब तवा ठंडा हो जाए तब उस पर नीबू और नमक रखने इससे तवा तो चमकदार होगा ही आपकी किसमत भी चमक जाएगी तवे या कड़ाई को कभी भ आपका ख्याल रखना बहुत जरूरी है घर में इनकी स्वच्चता का जीतना ध्यान रखाजाएगा धन के आगमन के रास्ते उतने ही आसान होंगे सभी वर्तनों में यह दो चीजे अत्यदिक सम्मान के योग्ये है तो ध्यान रखिए रसोई में अगर आप है तो तवे और कड़ाई कैसी रखी जा रही है इसका ध्यान अवश्य रखे